एस सी एस टी जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है उसमें कुछ पैसा बढ़ा है कि नहीं कट, कटा है?
हाँ जी। नहीं, मेरा ख्याल उसका तो जिक्र ही नहीं है कहीं पर, जिक्र ही नहीं है कि भी कितना अलॉट कर रहे हैं।
कहीं जिक्र ही नहीं है।
रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो एक ट्रिलियन का हो रहा है,
हम्म।
तो इसका मतलब है कि पाँच एक एक ट्रिलियन वाले अब कार्पोरेट बना देंगे तो पाँच ट्रिलियन तो हो गई। <laughs> देखिए ना, मतलब दो ट्रिलियन आपका वैसे हो रहा है, एक ट्रिलियन का एक बड़ा भाई है, तो तीन ट्रिलियन तो हो गई इकोनॉमी।
हम्म हम्म
मगर कॉमन मैन के लिए यही समझने की ज़रूरत है कि इसमें ये भी भ्रम है। हायर एजुकेशन है, उस पर मतलब साठ परसेंट रिडक्शन की गई है, मतलब बासठ सौ करोड़ रुपए है, sixty two thousand, six thousand two hundred crore कम किया गया साठ।
हम्म हम्म। कितना करोड़? crore कम किया गया है। ओके जी।
ये जो भी तंत्र चल रहा है ये भ्रमवाद है, भ्रमवाद।
भ्रमवाद है। अच्छा
तो भ्रम खड़ा खड़ा करना जो है, अगर मैंने वो जो अस्सी पेजेस की प्रेजेंटेशन है वो पढ़ी तो मुझे लगा कि हर जगह पर भ्रम खड़ा किया गया है ताकि जो असल बात है उसको छुपाया कैसे जाए।
जी। हम्म हम्म जैसे देव से देश और राम से राष्ट्र, इस घोषणा के बाद पहला बजट, बजट 2024, उसमें आपके लिए है क्या, ये किस तरह का बजट है? कल जंतर मंतर पर शिक्षा के अधिकार को लेकर एक बड़ा सा प्रदर्शन होने वाला है। देश के कोने-कोने से लोग आ रहे हैं। क्या कहेंगे छात्र और शिक्षक, ये भी कल आपको सुनवाएंगे। लेकिन आज विशेष चर्चा देश के बजट 2024 पर। दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं ambedkarnama। आज हमारे साथ prof jagmohan, इस एपिसोड में आप ambedkarnama पर इनको पहले भी सुन चुके हैं। इस एपिसोड में prof jagmohan हैं, परिचय के मोहताज नहीं हैं, आप सब जानते हैं। उन्होंने बजट का बारीकी से अध्ययन किया है और इनसे समझने की कोशिश करेंगे कि राम राष्ट्र में जो बजट आया है वो किस तरह का है, राम राज्य वाला है, कॉर्पोरेट राज्य वाला है, आम जन के लिए है, क्या है, इसको समझने की कोशिश है। स्वागत है सर। जी सर जी बताएं, फ्लोर is yours now.
बहुत मेहरबानी आपकी। वैसे आ, मैं समझता हूँ कि ये पहला बात तो हमें ये समझनी चाहिए कि ये जो भी तंत्र चल रहा है ये भ्रमवाद है, भ्रमवाद।
भ्रमवाद है। अच्छा
तो भ्रम खड़ा खड़ा करना जो है, अगर मैंने वो जो अस्सी पेजेस की प्रेजेंटेशन है वो पढ़ी तो मुझे लगा कि हर जगह पर भ्रम खड़ा किया गया है ताकि जो असल बात है उसको छुपाया कैसे जाए।
जी। हम्म हम्म जैसे
<clears throat> जैसे उसमें मतलब अगर हम एजुकेशन वाला पार्ट ही लें तो उसमें तो ये कहा गया कि जी हमने बड़े नौजवानों को शिल्प सिखा दिया है, इतने लोगों को इतनी आई I T I's बना दी हैं।
हम्म। हम्म।
साथ ही मतलब एक जर्नल बात कर दी कि इतने I am हैं, इतने आई I T हैं, इतने बड़े मतलब वो पहले से हैं, लेकिन अभी उनको कि हमने ये बना दिए।
वो तो पहले से ही बने हुए हैं। हम्म।
और, और आगे जब बात चलती है तो पैसा आप किसका काट रहे हैं? आईआईटी का काट रहे हैं, आईआईएम का काट, यूजीसी का काट रहे हैं। और भरम ये खड़ा कर रहे हैं कि हम स्कूल को 500 करोड़ दे रहे हैं और यहाँ मतलब बानवे सौ करोड़ रुपया काटा जा रहा है।
अच्छा।
ये पाँच पाँच सौ करोड़ रुपया जो है वो स्कूल स्कूल के नाम पे दिया है।
नौ कितने? नौ सौ स्कूल को दिया गया, बस पाँच पाँच सौ करोड़।
वो भी एनालिसिस करेंगे कि वो उसमें क्या लेना है इन्होंने।
जी। हम्म।
और जो Higher Education है उस पर मतलब साठ परसेंट रिडक्शन की गई है, मतलब बासठ सौ करोड़ रुपया है, sixty two thousand six thousand two hundred crore कम किया गया, साठ परसेंट।
हम्म। कितना करोड़? crore कम किया गया है। ओके जी जी।
और एक जो भरम है कि मतलब नई एजुकेशन पॉलिसी कहते जी बड़ा काम कर रही है, जबकि इन्होंने जब नई एजुकेशन पॉलिसी दी थी तो उसमें ये कमिट किया था कि छः परसेंट जी जीडीपी का जो है वो एजुकेशन के लिए लगाएंगे, लेकिन ये उल्टा उसमें से मतलब काट रहे हैं, मतलब जीडीपी के साथ, और जीडीपी का भी मीनिंग बदल दिया है, कास्ट का मीनिंग बदल दिया है।
हम्म। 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 अच्छा।
अब कहते हैं जी फोर कास्ट जो है उसमें गरीब कास्ट है, लड़कियां हैं, ये है वो है, तो मतलब वो कास्ट कह के उन्होंने ये किया है।
हम्म। अच्छा, बताइए जरा विस्तार में बताइए, दिलचस्प है।
<laughs> मेरा वही है कि भी हर भरम जो है उसमें एक नई शब्दावली करके मतलब भरम भरम को खड़ा किया जा रहा है। और जैसे हम मतलब एजुकेशन सेक्टर पे तो ये हुआ, अब स्कूल को क्या कर रहे हैं कि जो पीएम श्री है उसके लिए हम मतलब पैसे देंगे, जो एक साल इन्होंने शुरू किया था कुछ नहीं दिया, बतालीस सौ करोड़ रुपया था, और दूसरे साल कुछ दिया, लेकिन वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है कि कुछ स्कूलों को सिलेक्ट करके, और उसमें भी ज़्यादा केंद्रीय स्कूल और नवोदय स्कूल है जो एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए है, जनरल पब नहीं है, तो जनरल एजुकेशन से उसको काट दिया गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि इस पे हमें याद रखना चाहिए कि जो सबसे अहम क्वेश्चन हमारी पूरी आज़ादी की लड़ाई में था, चाहे वो भगत सिंह 1924 में बात कर रहे थे तो वो भी मतलब वो कर रहे थे कि हमें जो धार्मिक जुनून है इससे नौजवानों को मुक्त होना चाहिए।
कास्ट मतलब जो है इससे मुक्त होना चाहिए और लड़के लड़की लिंग भेद ख़त्म होना चाहिए और वैज्ञानिक बनना चाहिए ताकि हर चीज़ का कारण समझ सकें। कारण समझने के लिए आपको एजुकेट चाहिए। बाबा साहेब अंबेडकर भी उसी वक्त मतलब जो एजुकेशन फॉर डिप्रेस्ड क्लासेस का चला रहे थे और जब साइमन कमीशन भी आया तो उनकी पूरी प्रेजेंटेशन इसी एनालिसिस पे थी कि आपने जो भी एजुकेशन दी की मदद की है उसमें हमारे बच्चों को जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं उनको नहीं दिया है।
जी। हम्म।
और उसी वक्त गुरु नारायण स्वामी जो हैं वो एक जो जिस सड़क पे भी गुजरने नहीं देते थे उस हक के लिए कि यहाँ से, से ये सड़क तो कॉमन है इसके लिए होना चाहिए, तो वो मतलब चला रहे थे। और पेरियर जो हैं वो भी उसी 1924 में ही मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट विद मतलब साइंटिफिक नॉलेज, वो कहते हैं कि मतलब इसके बगैर तो नॉलेज जो एजुकेशन था दैट के अंदर था।
सेल्फ रिस्पेक्ट। हम्म।
हालांकि उसी वक्त 1925 में आरएसएस आया जो बिल्कुल इसका रिवर्स है, जिसका आज हम प्रभाव देख रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं समझता हूँ कि उसमें भी इसको हिस्टोरिकली हमें देखने की ज़रूरत है, क्योंकि जो इन्होंने 26 जनवरी का बदलाव 22 जनवरी को किया है वो एक बहुत बड़ा भ्रम इन्होंने मतलब खड़ा करने की कोशिश की।
हम्म। तिरंगा की जगह भगवा लहरा रहा था।
हाँ बिल्कुल, वो ये 26 को जो है मतलब, और शायद 22 चुनी इसलिए गई है कि उसके पहले, क्योंकि वो 26 1930 की बात थी जब हमने संपूर्ण आज़ादी की बात की, और संपूर्ण आज़ादी का मतलब हर आदमी को, क्योंकि भगत सिंह ने उस पर ये क्वेश्चन किया था कि संपूर्ण आज़ादी का मता तो पास कर लिया आपने, लेकिन ये लोगों में कैसे ट्रांसलेट होगी।
हम्म।
तो उस वक्त फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर जो है वो कराची कांग्रेस में उनकी शहादत के बाद लिखा गया, उस सवाल का जवाब था उसी वक्त।
हम्म।
तो आप अगर मतलब अब दूसरी तरफ आप देखें किसानों, क्योंकि एक बड़ा जो पार्ट है रूरल इकोनॉमी है, उसमें कुछ नहीं है, उसमें मतलब है कि जी।
नहीं, इसमें पहले ये बताएं सर, जो एजुकेशन पे पहले आते हैं तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का फंड काट दिया गया है,
हाँ जी, बिल्कुल, उनको तो साठ परसेंट कर दिया है,
साठ परसेंट तो काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है।
बहुत बड़ा है, मतलब कि उनके पास अब कुछ नहीं है कि वो बल करेंगे।
तो यूनिवर्सिटी अब क्या कर्ज लेगी, लोन लेगी?
वो वो उनका मतलब शायद एक उसमें रखा हुआ है कि पचास साल का बगैर टैक्स के लोन मतलब हमें कॉरपोरेट फंड बनाएंगे।
अच्छा,
तो अब देखिए कार्पोरेट को जो है अभी
तो, तो कॉलेजेस में फीस भी बढ़ेंगे अब, गरीब बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे।
वो तो नेचुरल वो नेचुरली है कि गरीब लोगों के लिए तो दरवाजे बंद कर ही रहे हैं।
हम्म।
तभी मतलब मुझे फिर याद आ रहा था कि भगत सिंह ने मतलब क्योंकि गांधी जी भी राम राज की बात किया करते थे, तो गांधी जी का क्रिटिक था कि राम राज कोई मतलब एक मोम का नाक है जिसको जी चाहे जिधर मर्जी मोड़ ले, लेकिन ये वैज्ञानिक चीज़ नहीं है जो मतलब जो सामाजिक न्याय मतलब खड़ा कर सके।
हम्म। हम्म। जी हाँ, हम्म हम्म।
तो तो इसलिए एजुकेशन में अब स्कूलों में भी मतलब प्राइमरी स्कूल की बात कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी है कि मतलब फंड नहीं है, फंड सिर्फ बिल्डिंग के लिए है।
हम्म।
तो इसका मतलब कि ठेकेदारों को वो टीचर्स उसका उसका कोई कोई जिक्र नहीं।
क्वालिटी एजुकेशन और टीचर्स ये सब प्रायोरिटी पे नहीं है।
हाँ, आप पहले ही इन्होंने जितने स्कॉलरशिप थे, मतलब जो एक सोशल जस्टिस को प्रोवाइड करने के लिए थे या रिजर्वेशन थी, उसको आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने पहले ही मतलब ख़त्म कर लिया कर दिया है।
हम्म। आपने कास्ट के बारे में बात की, कास्ट में क्या कह रहे हैं, बजट में क्या कहा गया है कि चा
मतलब उसमें है कि फोर कास्ट का बात करते हैं, लेकिन कास्ट क्या है, गरीब, मतलब महिलाएं, मतलब दो और हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो मुझे हैरानी लगी कि आप पूरा संकल्प ही जो है मतलब लोगों से वो वोकेबलरी ही छीन रहे हैं जिस पे कभी, क्योंकि बाकी कोई न्याय की बात नहीं है उसमें।
अच्छा ये बताइए सर, किसानों के लिए क्या कुछ खास है उसमें?
नहीं नहीं, किसानों का भी मतलब यही है कि मतलब कुछ नहीं नहीं, देखिए वो वो भी एक भ्रम है ना कि आप <clears throat> एक किसान को छः हज़ार रुपया आप दान दे रहे हैं, तो दान लेने से तो उसका भला नहीं हो रहा।
किसानों को तो कुछ पैसे मिल रहे हैं ना प्राइम। हम्म। हम्म।
और दूसरा जो उसमें मतलब ज़्यादा नुकसानदेह है कि जो मतलब फर्टिलाइज़र इनपुट्स हैं उनकी सब्सिडी जो है वो ऑलमोस्ट काट दी उन्होंने, हाफ कर दी है। इसका मतलब है कि वो और महंगी किसान को उठानी पड़ेगी, इनपुट्स की प्राइस बढ़ेगी मतलब।
हम्म।
और फिर जो अभी उसमें एक बड़ा, अगर उसको कोरिलेट करें तो रेलवे पे इन्होंने स्पेशल जो कॉरिडोर, स्पेशल रेलवे मतलब माल गाड़ियाँ के लिए है, उसमें मतलब पोर्ट के साथ कनेक्शन।
हम्म। पहले तो रेल बजट अलग आता था, अब तो अब तो खत्म कर दिया ना वो एक ही।
अब नहीं, वही इन्होंने पहले तो मतलब ब्रिटिश टाइम पे मतलब रेलवे वाज ए बिजनेस, अब इन्होंने क्योंकि उस पर लोन लेने हैं तो उसको पूरे बजट में डाल दिया है।
अच्छा, पहले रेल, पहले तो हमने देखा है लालू प्रसाद यादव जब मंत्री थे तो रेल बजट अलग से पढ़ा जाता।
मतलब हाँ, नहीं नहीं रेल, हाँ जी, अलग था और उसमें मतलब प्रॉफिट होता था, वो कमा के देती थी, इसीलिए वो फिर अपना ऑर्गेनाइज करते थे।
हम्म।
अब पूरा जो है वो कर्ज पे चल रहा है, क्योंकि जितनी मतलब बन रही है। अभी मैं मतलब बिहार होके आया हूँ तो हमारे अमरपल्ली चलती है अमृतसर से, सबसे ज़्यादा लोग जो काम करने आते हैं उस पर जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने देखा कि उसकी तो मतलब पूरा बदल गया है कि उसमें सिर्फ दो जर्नल की बोगियां हैं, मतलब छः बोगियां जो हैं वो थर्ड क्लास एसी की हैं, चार एम वन एक नई क्लास इन्होंने बनाई थी उसकी बोगियां हैं, दो इसकी हैं।
अच्छा, क्या? हम्म। हम्म। हम्म।
आम आदमी के लिए तो जगह ही नहीं है, या वो अपना ज़्यादा फिश आउट करे।
आम आदमी तो पैदल भी चला जाता है ना, लॉकडाउन में तो पैदल चला गया।
<laughs> नहीं नहीं, वो इसीलिए चला गया उसको। <laughs> नहीं, वो वो फिर है कि उसमें हिम्मत है कि वो पैदल चल सकता है, लेकिन ये उसको पैदल ही करेंगे।
हम्म।
मैं फिर मुझे जोकिंगली आया, मैंने कहा कि जब पहली रेलवे बनी थी तो मार्क्स ने एक कटाक्ष किया था उस पर कि बना तो ये रहे हैं अपना कच्चा माल उठाने के लिए, लेकिन इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट ये होगा कि ये मतलब लोग जो हैं वो एक दूसरे से मिलने जुलने लग जाएंगे, तो उनका एक्सपीरियंस जब आदान प्रदान होगा तो वो लिबरेटिंग फैक्टर होगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
क्योंकि आप अपनी जगह पे देखते हैं वही प्रॉब्लम आपको लगती है तो लगती है मेरी प्रॉब्लम है। जब आप दूसरी जगह जाके दूसरे लोगों से बात करते हैं तो वो भी इन्होंने जैसे जब लॉकडाउन किया तो लॉकडाउन मैं मैं उस वक्त भी कहता था कि जो आपका वायरस आ रहा था वो तो एयरपोर्ट पे आ रहा था, आपने लोगों को सजा दी, गाड़ियां बंद कर दी ताकि लोग ना आए इसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसानों के लिए जो है इनपुट्स और कॉस्टली हो जाएंगे और आउटपुट के लिए वो जो है मतलब वो मतलब बंद ही है जिस पे अभी लड़ रहे हैं।
हम्म।
सोलह फरवरी को बड़ा एक डिमॉन्स्ट्रेशन करने की कोशिश कर रहे हैं वो कि हाँ, तो मैं उनको ये कह रहा था कि मतलब अब आप इधर को बात जो है वो तो करते ही हैं, लेकिन लोगों से बात करिए।
हम्म, किसान लोग ना।
लोगों को जब तक मोटिवेट नहीं करते, उनको हिस्सेदारी नहीं बनती, तब तक ये समस्या का समाधान आगे नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
जैसे इसी से मुझे वो हमेशा याद आता है कि बाबा साहब ने कहा था कि एजुकेशन जो है वो शेरनी का दूध है, अगर मेरे बच्चों को मैं पिला दूंगा तो अपने आप दहाड़ेंगे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो एजुकेट एंड एजिटेट और फिर ऑर्गेनाइज, तो वो वो है।
ऑर्गेनाइज।
तो तो इसलिए बजट में भरम, मैं तभी कहता हूँ कि भरम ज़्यादा है, लेकिन अगर पढ़ेंगे तो और अभी अभी जो लेटेस्ट मैं समझता हूँ कि पर जो एजुकेशन में जो हुआ है, पहले आप वालों ने एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी थी उसका सीईओ, उसको सीईओ कहते हैं वो, मतलब जो फगवाड़े वाली है उसको मतलब इन्होंने राज्यसभा से भेजा था।
हम्म। हम्म।
कल इन्होंने चंडीगढ़ मतलब जो यूनिवर्सिटी है उसका, क्योंकि वो सिख है तो उस वक्त वो सिख डेलीगेशन लेके मिले थे मतलब मोदी को, तो मैंने उस वक्त भी कहा था कि उन्होंने एक चूज़ कर लिया और अब और कल उनको भी नॉमिनेट कर दिया है।
हम्म। हम्म। क्या सीईओ?
मतलब राज्यसभा राज्यसभा में CEO of Chandigarh University is nominated.
अच्छा। hmm.
तो आप मतलब जहाँ जो जहाँ डिसीजन भी होने हैं उसमें भी आप प्राइवेट मतलब इंटरेस्ट है उसको बढ़ावा दे रहे हैं, उनकी लॉबिंग के लिए उनको ला रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो मतलब कि ये मल्टीपल लेवल पर और
दलित हर साल बजट में पहले हम देखते थे जब छात्र थे तो बजट में दलितों पर चर्चा होती थी।
हम्म, अब अब मैं वही कहता हूँ कि वो जो आप मतलब पढ़िए, वो मैं मुझे याद थी चार कास्ट बद कह के कि हम ये कास्ट जो हैं उनको कर रहे हैं, और क्योंकि लेडीज़ को ये प्रभावित कर रहे हैं क्योंकि वोटिंग का उनको लगता है कि ये जो है इनको, और उसी में मतलब दोबारा फिर कि वुमेन वाला जो है ये वो मतलब स्टेम में अट्ठाईस परसेंट लड़कियों की भागीदारी बढ़ी है, जो मुझे लगता नहीं कि ग्राउंड पे मतलब कैसे है।
हम्म। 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 मजदूरों के लिए कुछ है इसमें?
मज़दूरों के लिए तो बिल्कुल कोई चर्चा ही नहीं है कि मज़दूर एग्जिस्ट ही नहीं करते। <laughs>
चर्चा किसकी है ये बताइए।
चर्च चर्चा कार्पोरेट की है, इसलिए मैं जितने देख रहा था कि कार्पोरेट वाले जो हैं इवन एजुकेशन में भी जो डिजिटलाइज सर्विसेज देने वाले हैं वो बड़ा अप्रिशिएट कर रहे थे उसको।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब वो पूरा कारपोरेटाइजेशन जो है वो तो मतलब है ही। अगर आप फर्टिलाइज़र वालों को दे रहे हैं तो किसानों को भी लड़ाई जो है, और इनडायरेक्टली जो तीन लॉ इन्होंने विड्रा किए थे, they are now being re established in it इस बजट में।
इस बजट में है। अच्छा।
जैसे उसमें है कि आप फूड आइटम्स जो है उसको एक्सपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि लोगों की ज़रूरत पहले पूरी करेंगे।
अच्छा।
लेकिन इन्होंने तो मतलब कॉरिडोर उसके लिए बना दिया कि मतलब हम रेलवे को इतना इम्प्रूव करेंगे कि पोर्ट के साथ मिल जाएगी और ये बाहर एक्सपोर्ट होगा।
हम्म।
तो वो जो पूरा एम्फेसिस है मतलब वो उस पर बदला हुआ है।
अच्छा। अच्छा, मिडिल क्लास जो है ना वो टकटकी लगाया रहता है बडल बजट पे इनकम टैक्स वाला, तो इनकम टैक्स में तो कुछ बदलाव नहीं हुआ है।
नहीं, बस उसमें एक मतलब भरम जो है कि भी अगर आपके पुराना कोई दस हज़ार बीस हज़ार का टैक्स रहता है तो वो मतलब माफ़ कर माफ़ कर देगा।
माफ कर, माफ कर।
<laughs> तो वो टुकड़ा इनको भी दिया।
पुराना किसका होगा? पुराना इनकम टैक्स तो हम लोग का कट जाता है।
नहीं नहीं, वो कोई केसेस पड़े होंगे वो, लेकिन वो नॉर्मली बिजनेस वालों के होते हैं क्योंकि उनकी अपनी तो जब हम मतलब पेड कैटेगरी वाले हैं, हाँ मतलब यहाँ तो आपका आप छुपा भी कुछ नहीं ना सकते, तो बिजनेस में होता है वहीं पर वो कह देते हैं कि नहीं आपने ये जो आइटम है ये आपको अलाउ नहीं करनी, तो उससे और वो दस हज़ार बीस हज़ार का तो झगड़ा मतलब हो गया।
हम्म। सैलरी वाले तो कट जाता है ना। हम्म। तो एक एक कॉर्पोरेट परस्त बजट है एक तरीके।
बिल्कुल कॉरपोरेट और पूरी इकोनॉमी ही, जैसे अब है कि इवन जो स्कूल्स के लिए भी कह रहे हैं, अखीर पे अगर आपने वहाँ इम्प्रूवमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो वो ठेकेदारी है।
हम्म। हम्म।
अगर आप रेलवे की मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट की बात करते हैं तो वो भी ठेकेदारों को ही जाता है।
हम्म हम्म।
रोडवेज का, रोड बनाने का है तो वो भी ठेकेदारों का है। तो उसमें लोगों की और ठेकेदारी भी ये ऐसी है कि जिसमें लोगों की भागीदारी मतलब एज ए लेबरर भी बहुत कम हो गई क्योंकि मैकेनाइजेशन आपने कर दिया सारा।
हम्म। हम्म।
तो वो वो जो है कि डिस इवन उसकी डिस्ट्रीब्यूशन भी नीचे नहीं जाती, क्योंकि आगे ये था कि अगर आप सड़क बना रहे हैं तो उसमें को 2000 लोग काम कर रहे हैं तो कुछ आपने डिस्ट्रीब्यूट किया उनको।
हम्म।
लेकिन अभी जो है मैं देख रहा था कि जो एक तो है कि वो जितनी सड़कें बन रही हैं वो वर्ल्ड बैंक लोन से बन रही हैं। जैसे इसमें जो तीसरा एक्टर है, है कि लोन बहुत बड़ा है,
हम्म। हम्म।
मतलब उसमें भी ये मतलब छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ने दोनों ने इनको वार्निंग किया है कि आपका जो एक्सटर्नल लोन है वो हंड्रेड परसेंट जीडीपी के बराबर जा रहा है, which is a red line.
वो तो कह रहे थे फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाएंगे।
हाँ, वो भी मैं बता, वो उसमें भी बहुत इंटरेस्टिंग लगा मुझे कि ट्रिल कैसे बनेगी।
हम्म।
अभी एक खबर थी जो इसके बजट में तो नहीं है लेकिन उसके साथ ही थी कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो एक ट्रिलियन का हो रहा है।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि पाँच एक एक ट्रिलियन वाले अब कार्पोरेट बना देंगे तो पाँच ट्रिलियन तो हो गई। <laughs>
<laughs>
देखिए ना, मतलब दो ट्रिलियन आपका वैसे हो रहा है, एक ट्रिलियन का एक बड़ा भाई है, तो तीन ट्रिलियन तो हो गई इकोनॉमी।
हम्म हम्म
मगर कॉमन मैन के लिए यही समझने की ज़रूरत है कि इसमें ये भी भ्रम है कि मतलब बड़ी हो जाएगी इकॉनमी, लेकिन जैसे कल तो राजन ने तो इस पर अब इन्होंने कहा कि हम मैन्युफैक्चरिंग मतलब बढ़ेगी, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग तो बढ़ेगी नहीं, और अगर बढ़ेगी भी तो वो मान लीजिए ये चिप्स वाली इंडस्ट्री लगा रहे हैं, मतलब आइस चिप्स की, तो उसमें वो पूरा मैकेनाइजेशन है, मतलब बहुत कम लोग उसमें काम करेंगे।
हम्म हम्म।
तो ये ये जो मतलब इतनी बड़ी हमारी ह्यूमन फोर्स, उसमें मतलब एक जो खतरनाक ट्रेंड है कि जी हम एक कमीशन बनाएंगे जो पॉपुलेशन ग्रोथ को स्टडी करेगा।
हम्म।
हालांकि ये ये एक जो भ्रम मतलब धर्म के नाम पे कुछ लोगों पे जिम्मेवारी डालते हैं, शायद उस भ्रम को और आगे मतलब बढ़ाने के लिए।
हम्म
और एक जो सबसे ख़तरनाक बात हो रही है कि जो आंकड़े, क्योंकि जैसे भगत सिंह ने कहा था कि मैं रियलिज्म इज़ माई कल्ट, कि जहाँ बहस ख़त्म होती है वो यथार्थ है, लेकिन इन्होंने तो वो पूरा यथार्थ ही ख़त्म कर रखा है, क्योंकि आपको किसी चीज़ पे भी कोई आंकड़े नहीं मिलेंगे।
हम्म
अब इसमें भी है कि स्टेटमेंट है, बड़ी खूबसूरत स्टेटमेंट है, तो इसी पर एक दफ़ा वर्ल्ड बैंक के डॉक्यूमेंट पे किसी ने कमेंट किया था कि they are very good musician, वो अच्छा रिदम क्रिएट करते हैं, वर्ड्स की एक जगलरी प्रोड्यूस करते हैं, आपको कभी उसके पीछे क्या है छिपा हुआ वो वो समझ नहीं आता।
हम्म। अच्छा, एक बात बताइए सर, मोदी जी जब सत्ता में आने से पहले बोले थे रोजगार देंगे, काला धन वापस लाएंगे, टैक्स हेवन है वहाँ से जाके पैसा लाएंगे और उसका पाँच दस परसेंट ईमानदार लोगों को बांट देंगे, ये सब भाषण उनका था पुराना।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो नौ, नौजवानों के लिए क्या है
नहीं, इसमें नौजवानों को भी मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि ये जो अब स्किल वाली बात करते हैं, हाँ, हालांकि वो वो भी मैं मैंने काफ़ी स्टडी किया है, क्योंकि मुझे बड़ा अच्छा लगा था जब मनमोहन सिंह के टाइम पे ही ये स्किल डेवलपमेंट वाला आया।
स्किल डेवलपमेंट? हम्म
उस वक़्त उन्होंने ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रियल्स जो हैं उनके ग्रुप बनाए कि आप बताइए कि कौन सी स्किल्स आपको चाहिए ताकि लड़का तैयार आपको मिले, यानी कि आपको खर्च ना करना पड़े <laughs> मतलब उसको, तो उसके लिए बहुत अच्छे प्रपोजल थी।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म हम्म
लेकिन जैसे ये आए, क्योंकि वो 2012-13 में बनी, तो जैसे ही आए तो एक तो नरेशन इन्होंने बदल दिया कि नहीं, हम स्किल डेवलपमेंट से जॉब नहीं देंगे, जॉब देने वाले पैदा करेंगे।
हम्म अच्छा।
पूरा पूरा बदल दिया कि क्योंकि उनको पता है कि वो स्किल से भी कोई बहुत बात नहीं होने वाली या उसमें आप इंटरेस्टेड नहीं है।
हम्म हम्म
तो फिर अभी भी जो ये स्किल का है, उसके बाद क्या हुआ, क्योंकि मैं एक यूनिवर्सिटी, रूरल यूनिवर्सिटी बनने में मैं मदद कर रहा था तो मुझे लगा कि रूरल लड़के जो हैं उनको स्किल डेवलपमेंट करवा देते हैं, तो कुछ सेलेक्ट किया तो यहाँ से ठेकेदार चले गए।
हम्म।
वो कहते जी इतने पैसे भरिए, हम सात दिन पहले आपको पेपर बता देंगे, आप करवा देना। मैं कहा फिर इनको क्या मिलेगा, क्या स्किल होगी?
कुछ नहीं, कागज पे।
हाँ, कमल कागज़ पे आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, लेकिन कुछ भी ना।
हम्म।
तो वही आज भी मतलब लग रहा है मुझे कि ये जो स्किल डेवलपमेंट का कह रहे हैं कि इतने लोग मतलब आए उसमें ए, मतलब, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई उसका इफ़ेक्ट हम देख पाते हैं जब लोगों से मिलते हैं, नौजवानों से मिलते हैं। तो एजुकेटेड एक तो है कि आप वही जो पुरानी संकल्प है इनका कि मतलब एजुकेट अगर हो जाएंगे लोग तो वो प्रश्न करेंगे, तो प्रश्न तो हम जवाब देते नहीं, हालांकि मतलब प्रश्न का जवाब।
अच्छा, एस सी एस टी जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है उसमें कुछ पैसा बढ़ा है कि नहीं, कट, कटा है?
<laughs> हाँ जी, नहीं मेरा ख्याल उसका तो जिक्र ही नहीं है कहीं पर, जिक्र ही नहीं है कि भी कितना अलॉट कर रहे हैं।
कहीं जिक्र ही नहीं है,
मैंने पूरा खोजने की कोशिश की कि उसका जिक्र ही नहीं है कि भी मतलब जो सोशल, अब ये सोशल वेल जैसे जैसे कह रहे हैं वो यही है कि भी इतना हम मतलब किसानों को देंगे।
अच्छा, मतलब एस सी एस टी शब्द ही नहीं है।
मुझे मुझे कहीं नहीं मिला मतलब।
अच्छा, चलिए इस पर हम फिर हम अध्ययन करते हैं।
<laughs> मतलब हाँ
अच्छा, चलिए एक, एक आखिरी सवाल और पूछ लेता हूँ।
हाँ
आपने जैसे हम लोग नहीं समझ पा रहे थे कि रेल जब बजट अलग बनता था और अब मोदी सरकार में मर्ज कर दिया गया है, तो इसलिए मर्ज किया गया कि उस पर लोन लिया जा सके वर्ल्ड बैंक से।
हाँ जी बिल्कुल वही तो वर्ल्ड बैंक का लोन आ रहा है ना, ये वही आ रहा है जो ये कह रहे हैं कि हम कॉरिडोर बना रहे हैं, स्पेशल ट्रेन बना रहे हैं, तो वो वो जिस तरह सड़कों में बन रहा है तो वो क्योंकि रेलवे अपने आप
अच्छा, वही आ रहा है। हम्म। अगर अलग अलग बजट रहता तो लोन नहीं मिल सकता।
रहता तो फिर अब तो है ना भी गवर्नमेंट गारंटी दे रही है, तो इसलिए लोन देने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, अदरवाइज रेलवे को गारंटी देनी पड़ेगी ना।
अच्छा,
तो ये ये जो मतलब सड़कों सड़कों को इन्होंने अपने रखा, सड़कों को पूरा जो है, और उसमें भी एक चीज़ समझने वाली है कि जो वर्ल्ड बैंक लोन है वो दस परसेंट इंटरेस्ट पे है।
दस परसेंट।
हाँ, मतलब
तो लोन कितना बढ़ गया मनमोहन सिंह के समय से लेके अब अब तक?
मतलब अब तक इनका मतलब एक जो आंकड़ा दे रहे थे उससे मतलब खुद मान रहे हैं कि मतलब तीस परसेंट तो ज़्यादा हो गया है लोन।
अच्छा,
मतलब क्योंकि ये लोन से ही चल रहा है। मैं तो ये कहता हूँ कि ये भर भर में जो आपको तरक्की दिखा रहे हैं ना इन द नेम ऑफ विकास, वो सारी मतलब मतलब भ्रम इसीलिए है कि वो आपका लोन पे है।
सरकार लोन से ही चल रहा है। हम्म। भ्रम है।
आने वाले जो बच्चे हैं उनको पढ़ाई भी नहीं देंगे, उनको काम भी नहीं देंगे, लोन ज़रूर देंगे।
तो क्या होगा इस देश में?
मतलब इस देश में मतलब है कि वो जो बना रहे हैं कि हम सौ साल हज़ार साल पीछे जाएंगे तो
अच्छा, चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। प्रोफेसर Jagmohan है, कह रहे हैं कि ये भ्रम जाल है, बजट नहीं भ्रम जाल है।
Okay thank you.
एस सी एस टी का उल्लेख तक नहीं है। और ये मुझे पता लगा कि रेल बजट अब क्यों अलग से नहीं आता, आम बजट में ही रेल बजट को शामिल कर दिया गया है ताकि उस पर वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से लोन लिया जा सके।
No no
शुक्रिया, देखते रहिए ambedkarnama। और एस सी एस टी शब्द नहीं है, Dalit leadership politically miserably failed. चार तारीख को मैं और चंद्रभान प्रसाद दलित मैनिफेस्टो के साथ एक प्रेस वार्ता करेंगे। प्रेस वार्ता को भी सुनिएगा और अपने अपने नेताओं पर दबाव बनाइए। पहले जब बजट आता था तो पेज पे बढ़िया खबर होती थी कि सामाजिक न्याय विभाग को एस सी एस टी के लिए ये योजना आई, उसको बजट अलॉट होता था। लेकिन अब ये वर्ड धीरे धीरे उससे गायब होता जा रहा है। अपने नेताओं से सवाल जरूर पूछिएगा। शुक्रिया, देखते रहिए ambedkarnama। शुक्रिया सर, थैंक यू.
बहुत शुक्रिया आपका।